को पहुंचते जाले सब तो पहला सारे ही मीडिया दे सतकारत साड़े पत्रकार साथी यंदा आम आदनी पार्टी दे स्टीट हेड़ कोर्टर ते मैं तो अटा सारे यंदा स्वागत करदा तानू जी आया मेरे नाल इस प्रेस मिलनीच साड़े स्पोक्सपर्सन डाक्टर सन्नी अल्यू अलियाज साथ और एक होर साड़े स्पोक्सपर्सन रिवेंदर जी जिड़े है वो मेरे नाल इस प्रेस कॉंफरेंच रैंड गे अज पंजाब्धी कॉंग्रेस कमेटी ने अपना नमा राजा नौंस कीता है और मैं इस पर्टिकुलर शब्द राजा वरत रहा है मेला वाले राजे नौं हटा आके कोठियां वाले राजे नौं सीयं बढ़ाया ते उस तो बाद भी कांग्रेस दी गड़ी जदो नहीं चली ते आज एक होर राजे नौं जड़ा है पंजाब कांग्रेस कमेटी दा परदान कांग्रेस दे सीनियर लीडर जड़े की राजनी तक तोर दे देश्च फुलाब थाबत हो गए राहुल गांदी जी ने आज़ पंजाब कांग्रेस नौं परदान देता है राजा वडिंग जी ने अपने संबोधंच तेन दीदा जिकर कीता है अज पहले संबोधंच पीपी सी दे नव नियुक्त प्रेसिडेंट अमरिंदर सिंग राजा वडिंग जी ने एक फारमूला जड़ा कांग्रेस दे वरकर नौं दस्या है कि थ्री डी दे साबनाल कांग्रेस पार्टी ओन वालाई टाइम चे चलूगी लेकिन एक डी ओदे चो मिस कर गी कांग्रेस दा डिवाइडिंग हाउस जिड़ा है ओडी मिस कर गी हिंदुस्तान दी सब्तों पराणी पार्टी जिनने कई साला तक इस देशते और देशते वकवक सूपयाच राज कीता अज आर्मोस्ट पतंदे कगारती है और जेडे नवे परदानू उनना ने अज थापया है जिस तरीके नार उनना दियाँ भी कारगुजारियां रही है चाहे बतौर MLA चाहे बतौर मिनिस्टर ते यहां उन वाले टेम चैजे कांग्रेस परदान पंजाब नू कोई सकारात मक दिशा जेडी है कांग्रेस तो उमीद नहीं है अज मैं वेख रहा सी ताज पोशी दे दुरान जिस तरीके नार नव्योज सिंग सितु साहब ने एक बिग्यान बगान्यावाणा एक कांग्रेस जो बगावत वारे तेवर अपनाए है आज पहले देनी हला की हलात ग्राउंड रैलटी थे ए हा भी कोशेक लीडर थे परताब सिंग बाजबाजी दे नार तो रहे फिर दे है कोशेक लीडर नव्योज सिंग सितु साहब दे तड़े नार है खैरा साहब नार थे ले दे के एकी लीडर सी ओ लीडर भी नवजो सिंग सिद्धू पिछले दनाज अपने नाड लेगे और जिस तरीक के नाड अज ताज पोशी तो बाद कॉंद्रेह दे वरकराच निराशा फैलिया उस तो एजे रूलिंग पार्टी आम आपनी पार्टी कि हाला की साथा इस सारे विशे नाड कोई लेना देना नहीं डरेक्ट रूप्च लेकिन आम आदमी पार्टी और मान साथी सरकार विए समझ दिया कि पंजाब चेक कंस्ट्रक्टिव अपोजीशन दा रोल करनवाली पार्टी होनी चाहिए अब सोसनार मेंनू कहना पह रहा है कि कॉंग्रेस दा डिवाइड हाउस राजा विडिंग जी दी लीडर्शिप नू चुक्के हुए आटाट लीडरां वननों स्वाल और सब तो जुरूरी तुसी नोट करोंगे सारे मेरे पत्रकार साथियो अंदर राजा विडिंग जी सोंच उकस्वागम यानी की ताज कोशिच पाशन कर रहे सी बार नवजोस सिंग सिदू कह रहे सी कि पांच साल जिस माफिया ने जड़ा सता रूड माफिया ने पंजाब नू लुटिया ओही माफिया अंदर स्टेज दे राजा विडिंग जी ना स्टेज संजी का रहे राजा विडिंग ताज कोशी करवा रहे आते सितू साब दा कांग्रेस पवंदे अंदर ही ये कहना दुझे कमरेचों कि जिन्ना ने पंजाब नू लुटिया और राजा विडिंग जी दी पहली कतार हलांकि उन्हा ने मेंचन भी कीता है अपने पाशन चे कि पहली और दुझी कतार दी लीडर्शिप दा मिन्नू सहयोग और आशिर्वाद मिर्दा रहुगा इस तो स्पस्ट है पंजाब दे लोका नू भी कॉंग्रेस दी दा जड़ा अपना कार है ओर डिवाइड हाउस है कलेश दा कार है सानू भी है जे रूलिंग पार्टी इस तो निराशा जरूर होई है हाला की असी राजा विडिंग नू बतौर पी पी सी परताँ शुब कामनावा में दिनने है जिस तरीके न बाजबा साथ दे तेवर बार आट दिखे या जिस तरीके न जाकर साथ दी गैर मजूदगी होते रही है और जिस तरीके नार सबतों वात जिननते दोश लगे सी टिक्टा वेचण दे और कॉंग्रेस दे साबका परतान शम्शेर सिंग दूलो साब ने जिननते लाए सी और हरीश चौधरी भी स्टेज दे मजूदगी है सो एक कॉंग्रेस दा जिड़ा तमाशा है एदा आज ही पोग जिड़ा आज पह गया है लेकिन फिर भी एक पुलिटिकल अपॉनेंट दे नाते रूलिंग पार्टी जेड़ी पंजाब नू मान साथ दिये गवाईच एक शांदार गवर्नेंस देंड चिच्चत लगातार जिन राप मेनत कर रही है उनना वलों राजा बड़ीकी जी नू बहुत बहुत शुब का देखो नवजो सिम सिद्धु साथ ने मान साथ दी तरीफ कल्या ने नी कीते उत्ते यूथ कॉंगरे थे कई लेडरा ने जी भी आजब मान साथ तो सेद लेड़ वास्ते कॉंगरेश नू अगा कीता है सो एते मान साथ और आमाद्नी पार्टी दी सरकार दी जड़ी कार गुजारी है जड़ी साथी कमिटमेंट है जड़ा साथा करेक्टर है जो साथी काउंटेबिल्टी है एते उदा पर्चे है उदा सबूत है हजेते जड़े मान साथी सरकार ने बहुत सारे मील दे पत्थर जड़े है पंजाब पन्जाब को मजूता हलाच एक वी बूद पानी दा है नी जड़ासी किसे दूसरे सूबे नू दे सकीए जड़े शेयर कर सकीए पंजाब दा हजारा एककड रखबा हर साल सुके दी मार्च है लेकिन जड़ी कॉंग्रेस ने एक कंड़े बीजे आप पंजाब दे तो विखनू लैके जिस कॉंग्रेस ने नेरा पुट के दितियां सी जिस कॉंग्रेस दे साबका मुक मंत्रियां ने सुप्रीम कोड ता का हलफ नामे दिते सी अज उना दी असलियत भी पिछले कालच एलो पी साब ने गुम्रा करन दी कोशिश कीती है पंजाब दे लोका नूं किसाना दे इस मसले नो लैकि किसाना दे जिड़े पर्चे कीते गए सी उना दे और पिछली सरकार करके गई है महान साथ इस सरकार ने उस सारिया गिर्फदारियां ते रोक लाती है सो मैं बेंती करूँगा विरोधी तरह दे लेडरा नूं सच्चाइनार कंस्ट्रक्टे मुद्याते क्रिटिसाइज करो असी जवाब दे एक गल पड़िश फस्ट करदा इस इशू थी साधी पंजाब दे लोका नार एक कमिटमेंट है जिस तरीके नार पिछले साल नाच पुलसदा दुर्पयोग होंदा रहा पुलसदा दुर्पयोग दे नार नार इनोसेंट लोकां पे परचे तरच होंदे रहे उस रिवायत नूँ उस रीत नूँ मांसाबती सरकार खतम करोगी इवन कॉंग्रेस और अकालियां दे तैम भी जड़े इनोसेंट लोका ते परचे होंदे नूँ भी असी खतम करन जा रहे हैं लेकिन जड़े एक गुमराक उनू स्टेटमेंट है जिस तरीके नार अलका लामबा नू लेके जिस तरीके नार कुमार विश्वाश नू लेके कॉंग्रेस इन्नी अक्टिव होईया मैंना नू बेंती करना चाओंगा की गुजराच कॉंग्रेस दे जड़े मिवानी साथ हैं कॉंग्रेस लीडर जस तरीके नार असाम दी पुरस ने उनना तनू अरेस्ट कीताया पंजाब कॉंग्रेस असाम ची भी जाके तर नालाओ दी इस करके एमें खांखांदे रोपनी लोने चाहिए असी पंजाब पुरस दी वर्किंग किसे तरह दी इंटर्फेरेंस नी कर दे कोई साथी दखलता जी नी पंजाब पुरस फेर जड़ी है बिना किसे दवाबतों अपनी जड़ी इनक्वारी और कारवाई कर रही है असी एस रिवायत नो जड़ी प्राणी चाल दी आरे हो लोग खतम कीता है कंज सब हर एफ़ाई रेजली चोभी कंटे बाद अवाद अनले नो बोजें लिए बारा प्रहें दी दर्श कीती लिए मामला दर्श कीता गया है कि उदे में बसी नोटीस दो देखो जेड़ा मामला मान्योग कोट दे अधीन है यह जितरा मैं तो अनूप पहला ही कह चुक्छ किया भी असी पुलस दी जेड़ी उना दी वरकिंग है जो ना दी कारवाई हो देच इंटरफरेंस नहीं कर दे एते मान्योग कोट ने देखना है मान्योग कोट अधालता ने देखना है यह पूर्स दा जड़ा कर्मिनल प्रसीजर है उन्हें देखना है अगर नहीं दिती जा रही तो मैंनों लगदा उन्हें वकील नू कंसर्ण पूर्स स्टेशन संपर्क करना चाहिए लेकिन जितों तक सरकारी दखना दाजी दिगाला है इन्हों सी सिर्ट उनकार मैंते बड़ा स्पस्ट किया है जितों कैबिनेट दी फॉर्मेशन तो पहला साथे नेशनल कन्वीनर अर्विंद केजरी वालती और पंजाते मान जो मुत्ख मंत्री मान साब ने लाइव होके कहता सी कि कोई भी MLA कोई भी पार्टी दा लीडर कोई S.H. चो तो लेके S.S.P. लबॉन तक साथे को नावे एस सिदा सिदा संदेशी कि पुर्सदा राजनिती करण जेड़ा पिछले सालाच होंदा रहा पुर्सदा धुर्पयोग होंदा रहा और ते आमादी पार्टी उसे रव माइकनों अगे नहीं चलाओगी और इसनों बंद करोंगा तशीर दारों ने भी एक मुर्चा पुला है राजर्स वो मंतरी अब्रम शंकर जिंबा के खिलाव और उन्होंने आरोप लगा कि करोड़ प्रोड़ा रूपय का गबन मौल उसके संदर्ब में आजो पीसी प्रैस बेखो डेटो डेटो डेट जीड़े आफियर सस्तरा दे उन्दे आ उन्नु मान जो मान साथ भी सरकार देते हैं उन्नु लेकर जो भी जो कारवई बन दी होगी या अजट पूजीशन की है जो भी असल चगाल है उस सरकार रखोगी पर मिनू लगता नहीं कि बहुत वड़ देन वाला इसु हुआ लेकिन अगर कोई भी एवजी कोई इंसिदेंट अगर होया ते एस सरकार देते हांचा सरकार उपते कोई ना कोई डिरेक्शन जुरूट जुरूट जारे कोई पर आज जो कॉंदेर्स ने इसमाश की किता आपना आपका वदार सामदे आए कि उनाइट कि इसकर आए उनाइट कोई कोई लोई कोई कोई लेक्शन आपकोजिशन दा बहुत बड़ा रोल है हेल्दी डेमोक्रेसी चे कंस्ट्रक्टी ऑपोजिशन होनी चाहिए थी पर बदकस्मती ना वैसे थे कॉंग्रेस पूरी तरह नकारी जा चुकी है पंजाब दे लोग का लेकिन जेनी भी बची वी या ओदेच भी जड़ी जिस तरह दा क्लेश है काटो क्लेश है उननों कोई बहुत ज्यादा पंजाब दे लोकानों लोकां तो नहना उमीदा नहीं है और वैसे भी पंजाब दे लोकान दे मनों ये पार्टी होन उतर चुकी जड़े यूज थाब कोई जिड़े जाल कर रहे सी कि उसके तो अटी सब्गार निश्णागा कर रहे सी जवाब दे आम सदारन लोकाना आम सदारन लोकान दे हित वस्त लगता चंगे फैसले ले रही है सबाविक तो और दे बहुत सारे लोग और वोनों वाले टेम चेदिय तरीफ कर दे रहेंगे होन भी कर रहें गामी कर रहेंगे